Good morning students, how are you बेटा? आई होप आप स्वस्थ होंगे। आज बेटा class plus one Subject-History में लेसन इलेवन आधुनिकीकरण के रास्ते, इससे पहले हमने लेसन टेन मूल निवासियों का विस्थापन के ऊपर चर्चा की थी। आज लेसन नंबर इलेवन आधुनिकीकरण के रास्ते के ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं बेटा, इसमें चैप्टर में हम किन देशों के ऊपर बात करेंगे? चीन, जापान। मतलब इन दो देशों के इर्द गिर्द ही बात चलेगी। सबसे पहले लेते हैं चीन के बारे में। देखो बेटा, चीन में साम्यवादी सरकार की स्थापना जो कि उन्नीस सौ उनचास में हुई। चीन में छिंग राजवंश का अंत, चीन में छिंग राजवंश का अंत सोलह सौ चवालीस से उन्नीस सौ ग्यारह तक चीन में किसका राजवंश था? छिंग राजवंश का। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में चीन का पूर्वी एशिया पर प्रभुत्व था। यहाँ छिंग राजवंश का शासन था। कुछ ही दशकों के भीतर चीन अशांति की गिरफ्त में आ गया और औपनिवेशिक चुनौतियों का सामना नहीं कर पाया और छिंग राजवंश कारगर सुधार करने में असफल रहा और देश गृहयुद्ध की लपटों में आ गया और छिंग राजवंश, राजवंशों के हाथों से राजनीतिक नियंत्रण चला गया। तो इस प्रकार से चीन में छिंग राजवंश का अंत हुआ। उन्नीसवीं सदी में जापान में औद्योगिक अर्थतंत्र की रचना। पहले हमने जो चीन के बारे में दास्तान दी, अब जो है हम जापान के बारे में बताते हैं। दोनों की जो है बातें साथ के साथ चलती रहेगी। तो जापान की अगर हम बात करें तो अठारहवीं सदी के अंत में और उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में जापान ने अन्य एशियाई देशों की तुलना में काफ़ी अधिक प्रगति की। जापान एक आधुनिक राष्ट्र, राज्यों के निर्माण और औद्योगिक अर्थतंत्र की रचना में चीन को काफ़ी पीछे छोड़ दिया। देखो बेटा, जापान हालाँकि हम देखते हैं कि संसाधन इतने नहीं थे, लेकिन जापान ने बड़ी सूझबूझ से, नई तकनीकी के माध्यम से, विवेक कौशल के माध्यम से काफ़ी प्रगति की और अपनी जो है जनसंख्या को अधिक शिक्षित करते हुए स्वास्थ्य पर ध्यान दिया, शिक्षा के ऊपर ध्यान दिया, नई प्रौद्योगिकी के ऊपर ध्यान दिया तो इस प्रकार जापान अधिक जो है विकसित की श्रेणी में गिना गया। तो जापान काफ़ी जो है औद्योगिक क्षेत्र में, अर्थतंत्र के क्षेत्र में काफ़ी आगे निकल गया, चीन को काफ़ी पीछे छोड़ दिया जापान ने। ताइवान अठारह और कोरिया 1910 को अपने में मिलाते हुए एक औपनिवेशिक साम्राज्य कायम करने में सफल रहा। उसने अपनी संस्कृति और अपने आदर्शों की स्रोत भूमि चीन को अठारह सौ चौरानवे में हराया और 1905 में रूस जैसी यूरोपीय शक्ति को भी पराजित करके मतलब में जो है कामयाबी हासिल की। तो इस प्रकार जापान औद्योगिक आर्थिक तंत्र के आधार पर प्रगति के रास्ते चला गया। अब हम इन दोनों देशों के जो है भौगोलिक स्थिति के आधार पर अंतर लेंगे। देखो बेटा, चीन एक विशालकाय महाद्वीप देश है। यहाँ की जो जलवायु है में विविधता पाई जाती है। यहाँ कई राष्ट्रीय भाषाओं का बोलबाला है और खानों में क्षेत्रीय विविधता मतलब खान पान के आधार पर भी क्षेत्रीय भिन्नता पाई गई है। अगर हम जापान की बात करें तो जापान एक द्वीपीय श्रृंखला वाला देश है। इसमें चार मुख्य द्वीप शामिल हैं। मुख्य द्वीपों के जो है पचास प्रतिशत से अधिक ज़मीन पहाड़ी है। यहाँ की प्रमुख भाषा जापानी है और जापान बहुत ही सक्रिय भूकंप क्षेत्र में है। तो यदि आपसे ये पूछा चीन की भौगोलिक विशेषता बताओ या जापान की भौगोलिक विशेषता बताओ या चीन और जापान की भौगोलिक स्थिति में अंतर बताओ, तो आप ये बताएँगे। ठीक है। अब हम देखते हैं आधुनिक दुनिया में धीमी चीनी प्रतिक्रिया। देखो बेटा, जापान के समक्ष देखा जाए तो अन्य यूरोपीय देशों को के साथ तुलना की जाए तो चीनी जो प्रतिक्रिया है धीमी रही और उनके सामने कई कठिनाइयाँ आई।
आधुनिक दुनिया का सामना करने के लिए उन्होंने अपनी परंपराओं को पुनः परिभाषित करने का प्रयास भी किया। अपनी राष्ट्रीय शक्ति का पुनर्निर्माण करने के लिए और पश्चिमी व जापानी नियंत्रण से मुक्त होने की कोशिश भी की। उन्होंने पाया कि असमानता को हटाने और जो है अपने देश के पुनर्निर्माण के दोहरे मकसद को वे क्रांति के ज़रिए ही हासिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखने को मिलता है कि जो चीन की जो प्रतिक्रिया थी वो हालाँकि धीमी थी। अगर आज हम चीन की बात करें तो चीन वास्तविक है, अपने जो है अर्थव्यवस्था में काफ़ी सुधार कर पाया और चीन ने अपनी स्थिति को मज़बूत किया, मुक्त व्यापार की नीति अपनाते हुए काफ़ी अपनी इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था में जो है वृद्धि की। लेकिन यदि देखा जाए आधुनिक दुनिया में जो चीन की गति थी वो धीमी प्रतिक्रिया की थी। मेजी पुनर्स्थापना बेटा, जापान में जो मेजी की पुनर्स्थापना कब हुई? मेजी पुनर्स्थापना का अर्थ प्रबुद्ध सरकार का गठन, नोट करेंगे। मेजी पुनर्स्थापना का अर्थ क्या है बेटा? प्रबुद्ध सरकार का गठन। और मेजी की स्थापना अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ के दौरान मेजी वंश का उदय हुआ, मतलब मेजी की स्थापना हुई। देश में विद्वान विभिन्न प्रकार का असंतोष मेजियों की पुनर्स्थापना का मुख्य कारण बना। अब मेजी की पुनर्स्थापना के पीछे क्या कारण थे? देश में तरह तरह का असंतोष देखने को मिला, इसलिए मेजी की पुनर्स्थापना हुई। और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार व कूटनीतिक संबंधों को की भी मांग की जा रही थी। इन बातों के कारण मेजी की पुनर्स्थापना करनी पड़ी। मेजी शासन के अंतर्गत जापान की अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण कैसे? हम देखते हैं बेटा, मेजी की पुनर्स्थापना के बाद काफ़ी बदलाव हुए, काफ़ी परिवर्तन देखने को मिले, जैसे कृषि पर कर, जापान में रेल लाइन बिछाना, वस्त्र उद्योग के लिए मशीनों का आयात, मजदूरों का जो है विदेशी कारीगरों के द्वारा प्रशिक्षण, विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए विदेश भेजना, आधुनिक बैंकिंग व्यवस्था का प्रारंभ होना, कंपनियों को कर से में जो छूट और सब्सिडी देना, ये सभी जापान की अर्थव्यवस्था के थ्रू विकसित करने या आधुनिक जो तरीके जो जापान को विकसित बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और ये सभी बातें कब कायम हुई? मेजी के शासनकाल के अंतर्गत ही जो कायम हो पाई।
अगली बात देखते हैं, जापान में मेजियो द्वारा शिक्षा तथा विद्यालय व्यवस्था में बदलाव। तो देखो बेटा, जापान में मैंने अभी आपको बताया पीछे कि भी जापान अधिक विकसित किन कारणों से हुआ, क्योंकि जापान की सरकार ने अपनी जनसंख्या में शिक्षा के ऊपर जोर दिया, स्वास्थ्य के ऊपर जोर दिया, प्रशिक्षण के ऊपर जोर दिया, इसलिए वो विकसित की श्रेणी में गिना गया। तो जापान में मेजियो द्वारा काफ़ी जो है बदलाव किए गए। कौन कौन से बदलाव किए गए? जैसे कि नंबर एक, लड़के और लड़कियों के लिए स्कूल जाना अनिवार्य है। देखो आ गई ना वही बात कि भी जापान ने अपनी जो है जनसंख्या पर अधिक शिक्षा पर जोर दिया, उन्होंने लड़के और लड़कियों के लिए कंपलसरी कर दिया, भाई सभी को जो स्कूल जाना अनिवार्य होगा। पढ़ाई की फीस बहुत कम कर दी गई ताकि हर तबके का वर्ग का व्यक्ति जो है शिक्षा ग्रहण कर सके। आधुनिक विचारों पर जोर दिया गया, न उनकी जो सोच अच्छी थी, आधुनिक विचारों पर अधिक जोर दिया उन्होंने, रूढ़िवादी बातों को नहीं सोचा। जैसे कि हम देखते हैं भारत में देखने को भी मिलता है बेटा, लड़के और लड़कियों के आधार पर जो काफ़ी असमानता, हम्म मतलब इस प्रकार की धारणा जापान में नहीं देखने को मिली। उन्होंने आधुनिक विचारों पर जोर दिया, मतलब समान जो है नीति अपनाई, लड़के और लड़कियों को समान शिक्षा या स्कूल भेजने के लिए अनिवार्य किया। राज्य के प्रति जो निष्ठा और जापानी इतिहास के अध्ययन पर अधिक बल दिया। किताबों के चयन और शिक्षकों के प्रशिक्षण पर, यहाँ पर आ गए ना बातें, मतलब किताबों के चयन और शिक्षकों के प्रशिक्षण पर भी नियंत्रण कायम रखा और हर माता पिता के प्रति उदार आदर, राष्ट्र के प्रति वफादारी और अच्छे नागरिक बनने की भी प्रेरणा दी गई। तो ये सभी क्या मतलब जापान में जो मेजी की स्थापना हुई अठारह सौ सड़सठ और अड़सठ के दौरान, उस दौरान ये बदलाव देखने को मिले किसमें, जापान देश में। अब अगली बात आती है बेटा, जापान में मेजी द्वारा पर्यावरण पर उद्योगों के विकास का प्रभाव। यहाँ पर जब मेजी की स्थापना हो गई तो काफ़ी मतलब विकास देखने को मिला उद्योगों पर, उद्योगों का। यहाँ पर देखने को मिलता है पहला, लकड़ी जैसे प्राकृतिक संसाधनों की मांग से पर्यावरण पर विनाशकारी प्रभाव देखने को मिले बेटा, क्योंकि उद्योग स्थापित होने की वजह से सीधा प्रभाव प्राकृतिक संसाधनों पर पड़ा बेटा। औद्योगिकरण के कारण जो वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण को जो है बढ़ना देखने को मिला। कृषि उत्पादों में कमी का प्रमुख कारण लोगों का शहरों की तरफ पलायन देखने को मिला। तो ये सभी उद्योगों के विकास के प्रभाव देखने को मिलते हैं। अगली बात आती है चांग काई शेक के कार्य। चांग काई शेक ने क्या कार्य किए? वार लार्ड्स पर नियंत्रण करना, साम्यवादी को खात्मा करना, सेकुलर और इलौकिक कन्फ्यूशियसवाद की हिमायती की और राष्ट्र के जो है सैन्यकरण का प्रयास किया। महिलाओं के चार सद्गुण पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया, जैसे कि कौन से थे चार सद्गुण? सतीत्व, रूप, रंग, वाणी और काम। तो इस प्रकार से चियांग काई शेक ने इस प्रकार के जो है जापान में मतलब ये कार्य किए। सॉरी बेटा, यहाँ पर चांग कोई सेक जो कि जापान में सुधार किए, तो इसमें ये बताया गया है कि चांग कोई सेक ने, क्वेश्चन ये बन जाएगा, चांग कोई सेक ने कौन कौन से जो है सुधार किए, तो आप ये स्टेप देंगे। अब देश के एकीकृत करने में असफलता के क्या कारण रहे? संकीर्ण सामाजिक आधार, सीमित राजनीतिक दृष्टि, पूंजी नियमन और भूमि अधिकारों में समानता लाने में असमर्थता और लोगों की समस्याओं पर ध्यान न देकर फौजी व्यवस्था थोपने का प्रयास, ये सभी जो है देश को एकीकृत करने में सफल नहीं हो पाए, जिससे देश में अराजकता, अशांति का माहौल पैदा हुआ। अब हम लेते हैं आधुनिक चीन की शुरुआत के ऊपर बेटा। आधुनिक चीन की शुरुआत सोलहवीं सदी से सत्रहवीं सदी के पश्चिम के साथ उसका पहला सामना होने के समय से माना जाता है। जेसुइट मिशनरियों जेसुइट मिशनरियों ने चीन में खगोल विद्या और गणित जैसे पश्चिमी विज्ञानों का वहाँ पहुँचाया। पहला अफीम युद्ध। पहला अफीम युद्ध ब्रिटेन और चीन के बीच जो है अठारह सौ उनतालीस से उन्नीस सौ बयालीस में हुआ। इस युद्ध में जो है ब्रिटेन ने अफीम के जो है फायदेमंद व्यापार को बढ़ाने के लिए सैन्य बलों का इस्तेमाल किया बेटा। और पहले अफीम युद्ध के अगर हम परिणाम देखें तो इस युद्ध के सत्ताधारी जो क्विंग राजवंश को जो कमज़ोर किया गया और सुधार तथा बदलाव की मांगों की जो है मजबूती दी गई। इसके बाद में हम देखते हैं सन यात सेन के बारे में बेटा। सन यात सेन का नेतृत्व 1911 में मांचू साम्राज्य का समाप्त कर दिया गया था और चीनी गणतंत्र की स्थापना की गई थी। तो वे आधुनिक चीन के संस्थापक माने जाते हैं बेटा। कौन? सन यात सेन। वे एक गरीब जो परिवार से थे, उन्होंने मिशन स्कूलों से शिक्षा प्राप्त की, जहां उनका परिचय लोकतंत्र व ईसाई धर्म से वहाँ उन्होंने डॉक्टरी की जब पढ़ाई की और परंतु वे चीन के भविष्य को लेकर चिंतित थे। उनका कार्यक्रम किस पर आधारित था बेटा? तीन सिद्धांत पर आधारित था, जिसे सेन मिन चुई के नाम से जाना जाता है। अब हम बात करेंगे जो है क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएंगे बेटा, सन यात सेन के तीन सिद्धांत बताओ बेटा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा, नोट करेंगे। तो बेटा सन यात सेन के सिद्धांत में पहला सिद्धांत क्या आया? राष्ट्रवाद। और राष्ट्रवाद इसका अर्थ क्या है? मांचू वंश, जिसे विदेशी राजवंश के रूप में माना जाता है, को सत्ता से हटाना, साथ साथ अन्य साम्राज्यवादी को भी हटाना। तो पहले कौन सी नीति अपनाई उसने? राष्ट्रवाद की। दूसरा हम देखते हैं गणतांत्रिक सरकार की स्थापना करना, अन्य साम्राज्यवादियों को हटाना तथा गणतंत्र की स्थापना करना। तो दूसरा जो सिद्धांत में क्या लिया? गणतांत्रिक सरकार की स्थापना करना। और तीसरा समाजवाद बेटा, जो पूंजीवाद के नियमन करें और भूस्वामित्व में समानता लाएं। सन यात सेन के विचार कुओमिंतांग के राजनीतिक दर्शन का आधार बने। उन्होंने कपड़ा, खाना, घर और परिवहन, इन चार बड़ी आवश्यकता को रेखांकित किया। तो ये क्या है? डॉक्टर सन यात सेन के तीन मुख्य सिद्धांत बेटा। आगे लेते हैं बेटा ताइवान में लोकतंत्र की स्थापना के ऊपर। 1975 में चियांग काई शेक की मौत के बाद धीरे धीरे शुरू हुआ और अठारह में जब फौजी कानून हटा लिया गया तथा विरोधी दलों के जो कानूनी इजाज़त मिल गई, तब इस प्रक्रिया ने गति पकड़ी और पहले स्वतंत्र मतदान ने स्थानीय जो ताइवान को जो है सत्ता लाने का की प्रक्रिया शुरू कर दी। तो इस प्रकार से ताइवान में जो है लोकतंत्र की स्थापना हुई बेटा। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से हमने जो है इस लेसन से संबंधित जो है बेसिक जो है बातें आपको बताई हैं और जो भी इससे संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं वो अपनी फेयर नोटबुक में आप राइट करेंगे और लर्न करेंगे। नेक्स्ट इस चैप्टर से संबंधित हम नेक्स्ट वीडियो में जो है चर्चा करेंगे। Okay, nice talking to you बेटा, थैंक यू.